हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Love Story Teller पे। और गाइस, मैं आज आपके साथ नेक्स्ट पार्ट लेके आई हूँ हमारे WenZhou स्टोरी का, मॉडर्न WenZhou का। और उससे पहले मैं बता दूँ, आप जाकर जिन जिन को ये वांगशन और WenZhou वगैरह पसंद है वो जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जो कि BL Story Teller है। और अगर आपको मूवी की एक्सप्लेनेशन अच्छी लगती है तो मेरा चैनल है मूवी स्टोरी टेलर, उसे भी आप सब्सक्राइब कर ले, डिस्क्रिप्शन पर लिंक है। चलिए हम नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं गाइस। जो हमारा जाओजिंग होता है ना, वो Scorpionking के साथ मिलकर प्लान बना रहा होता है कि उन्हें कुछ बड़ा ब्लास्ट करना है। जी हाँ, जो झांग चंगलिंग के लोग होते हैं, उसके पापा की पार्टी के लोग जो उनके साथ अब कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहे थे, वो लोग प्लान बनाते हैं कि उन लोगों को भी एग्जीक्यूट कर दिया जाए और कुछ पुराने मीडिया कर्मी हैं उन्हें भी एग्जीक्यूट यानी कि उन्हें मार दिया जाए, ताकि उनके खिलाफ कभी भी कोई खड़ा ना हो सके और अपनी ज़ुबान ना खोल पाए। यहाँ पर WenKexing जो है वो जाओजिंग से मिलने के लिए जा रहा होता है और जो सोना गली होती है वो गाड़ी में बैठी होती है। यहाँ पर WenKexing जब मिलने जाता है तो उसके जितने भी वेपन होते हैं ना, वो लोग पहले ही बाहर बोल देते हैं कि आप अंदर नहीं लेके जा सकते। जो हमारा WenKexing होता है ना, वो अपने साथ ये बाई एक को लेके जा रहा होता है और वो दोनों अपने अपने हथियार जो है बाहर ही छोड़कर अपने बंदों को देकर अंदर मिलने जाते हैं। जाओजिंग के साथ Scorpionking बैठा होता है। वो सारे के सारे वहाँ पर बैठे बहुत सारी बातें करते हैं और जो हमारा Gangster माफिया घोस्ट वैली का जो हमारा ये होता है WenKexing, इसको समर्थन भी जाओजिंग मानता है। और WenKexing कहता है कि मैं आपको समर्थन ज़रूर दूंगा, लेकिन मुझे मिस्टर जांग की डेथ का ये नहीं समझ में आया कि उनकी पार्टी के लोग जैसे ही उनकी पार्टी टूटी एकदम से बिखर कैसे गए और आपकी पार्टी में कौन-कौन बंदे हैं जो शामिल हुए हैं। मैं आप लोगों को पूरा समर्थन दूंगा और डोंट वरी, मैं आप लोगों के काम में आड़े नहीं आऊँगा। लेकिन मैं एक चीज़ जानना चाहता हूँ, एक इन्वेस्टिगेटर ने एक इन्वेस्टिगेटर पे हमला हुआ था जिसका नाम Zhou zishu है, सीबीआई ऑफिसर है, और उसके असिस्टेंट पे भी। मैं चाहता हूँ कि मेरे या मेरे से जुड़े लोगों पे कोई हमला ना हो, क्योंकि मैं गैंग वॉर नहीं चाहता। और मैं जानता हूँ कि आपका जो माफिया ग्रुप आपको सपोर्ट करता है वो Scorpionking का है और आप यहाँ पर मुझसे समर्थन चाहते हैं। मैं समर्थन दूंगा, लेकिन मैं आपको ये बता दूं, एक मयान में दो तलवारें जैसे नहीं रह सकती, ऐसे ही अगर मेरे मेरे गैंग के बंदों पे, यानी कि मेरे घोस्ट गैंग के बंदों पर अगर स्कॉर्पियो गैंग के बंदों ने हमला किया या मेरे किसी भी आदमी को मारने की कोशिश की तो मैं किसी को भी ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। और दूसरी चीज़, वो जो सीबीआई ऑफिसर है अब वो मेरे लिए काम करता है, मेरे अंडर काम करता है, तो उसे या उसके असिस्टेंट को कोई भी चोट नहीं आनी चाहिए किसी भी प्रकार की। तो जाओजिंग जो है वो कहता है अगर तुम मुझे समर्थन दे रहे हो तो मैं तुम्हें आश्वासन देता हूँ कि तुम्हें या फिर तुम्हारे परिवार के किसी भी बंदे और इवन उस सीबीआई ऑफिसर पे भी कोई चोट नहीं आएगी, अब कोई भी हमला नहीं होगा। तो यहाँ पर जो है वो जो Scorpionking स्कॉर्पियो गैंग का जो बंदा होता है वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में हो रहा होता है और उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, क्योंकि यहाँ पर जाओजिंग जो है वो ऑपोजिट गैंग के मेंबर को आश्वासन देना था कि उन पे हमले नहीं होंगे, अब उन्हें मारा नहीं जाएगा और उन्हें किसी भी तरीके से जो है प्रताड़ित नहीं किया जाएगा। तो ये देख देख के Scorpionking को काफ़ी जलन होती है कि उसके फादर जो है वो दूसरे लोगों से कैसे सिंपैथी रख सकते हैं, because उसके फादर ने हमेशा उसे ब्रूटल रहना सिखाया है और आज वही उनसे उम्मीद लगाते हैं कि वो लोग लोगों पे मर्सी दिखाएं। तो यहाँ पर जो शी वांग होता है ना, उसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है, उसे बहुत ज़्यादा चिढ़ मच रही होती है और उसे इतना गुस्सा आ रहा होता है कि उसके फादर जो है ये प्रॉमिस क्यों कर रहे हैं, लेकिन वो कुछ बोलता नहीं और वो चुप रहता है। उसकी साइड, उसकी नज़रों की साइड जो है हमारा जो WenKexing होता है ना, वो भी देखता रहता है और वो जानता है कि ये बंदा कैसा है और वो कहता है मिस्टर she, she वांग, मैं चाहता हूँ कि आप या आपका गैंग मेरे साथ या मेरे बंदों के साथ कोई भी मिसबिहेव ना करे। अगर आपने दोबारा मुझ पर अटैक करवाया, जो कि मैं जानता हूँ जो पहले अटैक हुआ है वो आपने करवाए हैं, अगर मुझ पे, सीबीआई ऑफिसर पे या मुझसे जुड़े जितने भी लोगों पर कोई अटैक हुआ, वो सीधा मेरा मुझ पे किया हुआ अटैक माना जाएगा। और आप जानते हैं मुझ पे अटैक करना मतलब सामने वाले की मौत। तो I hope आप समझ गए होंगे, ये चूहे बिल्ली का खेल मैं नहीं खेलता और मुझे सीधा छाती पे वार करना आता है, पीठ पीछे नहीं। तो प्लीज़ अगर आपकी कोई भी मंशा है या डाउट है तो सीधा आकर मुझसे लड़ें, पीठ पीछे से मुझ पर वार बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आपको लग रहा है मैं कमज़ोर हूँ तो जाओजिंग जी आप बहुत अच्छे से जानते हैं मेरी कितनी पावर है, और अगर मैं आपको समर्थन दे रहा हूँ तो आप जानते हैं उसके बाद आपकी कितनी पावर होगी। तो मैं चाहता हूँ कि ये म्यूचुअल जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है ये बनी रहे। और जाओजिंग भी एक फेक स्माइल के साथ उसे कहता है बिल्कुल बिल्कुल, मैं नहीं चाहता मेरे यहाँ पर दंगे हों, लड़ाइयाँ हों, झगड़े हों, मैं भी पीसफुली सारी चीज़ें चाहता हूँ। और अगर आप मेरे को समर्थन कर रहे हैं तो मैं कुछ कुछ पैसे चाहता हूँ। एक्चुअली पार्टी के खाराजात बहुत ज़्यादा बिगड़ गए हैं। तो WenKexing कहता है बिल्कुल आपकी पार्टी को जो चाहिए वो मैं दे दूँगा, आपको इसकी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। बस मुझे आप ये ज़रूर बताइएगा कि जांग, मिस्टर जांग की फैमिली से कितने बंदे, मतलब पॉलिटिकल पार्टी से आपके यहाँ आए हैं और कितने सांसद मिलके आपके चांसेस बना रहे हैं कि आप आने वाले इलेक्शंस को जीत जाएंगे। मुझे सब चीज़ों की डिटेलिंग ज़रूर भेजिएगा। आप चाहें तो मुझे फैक्स कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। और याद रहे एकदम एक्यूरेट और सटीक डिटेल होनी चाहिए, क्योंकि मैं पैसा लगा रहा हूँ और मैं पैसा किसी गलत चीज़ों पर लगाना पसंद नहीं करता। और जहाँ पैसा डूबने की अगर मुझे ज़रा सी भी आशंका हुई तो मैं वहाँ पैसा नहीं भेजूँगा। तो जाओजिंग कहता है गारंटी देता हूँ कि मेरे लोग जीतने वाले लोगों में से ही हैं, और अगर आप पैसा दे रहे हैं तो आपको लगता है मैं आपको सही कैंडिडेट्स के नाम नहीं दूंगा, मैं आपको सारी डिटेलिंग में चीज़ें दूंगा। मेरी पार्टी के लिए और मेरे हेल्प करने के लिए शुक्रिया। और वहाँ से जो है WenKexing अपना अलविदा लेता है और WenKexing गाड़ी में आकर सारी चीज़ें जो हमारी सोना गली होती है उसे बताता है कि कैसे कैसे झाओजिंग ने कितने बंदों को ख़रीदा है। झाओजिंग आते आते उन लोगों को वो सारी चीज़ें मेल कर देता है जो जो बंदे झांग फैमिली से स्विच कर कर जो हमारे इस जाओजिंग है इससे आकर हाथ मिला चुके हैं और कितने बंदे कौन कौन सी पार्टी में अलग जा रहे हैं उसके लिए भी वन खशिंग ने जासूस को छोड़ दिया था, जिसमें से ये भाई सारी चीज़ें पता लगा रहा था और LiuQianQiao भी। LiuQianQiao जो है वो हमेशा एडवोकेट के साथ साथ जो हमारा वन खशिंग है उसके एक ट्रस्टेबल पर्सन में से एक है और उसके लिए स्पाई करने को भी तैयार रहती है। और यहाँ जो Zhou zishu होता है ना वो बेचारा अकेला बैठा बोर हो जाता है वो और हान जो है वो अंदर हवेली में जाते हैं और उसके बाद वो काओ वेनिंग और गोशियांग से मिलते हैं। गोशियांग जो है वो उससे छेड़ रही होती है कि आपके गले पे ये लव बाइट कैसा, आप तो कल ब्रदर वन का शिंग के रूम में रुके थे ना, तो ये लव बाइट कैसे आ गया। Zhou zishu जो है अपने आप को छुपाने लगता है, अपनी शर्ट के जो कॉलर होता है उससे अपनी गर्दन को छुपाता है। तभी काओ वेनिंग कहता है गोशियांग तुम सब कुछ जान के भी अनजानी कैसे बन सकती हो, ऑफ कोर्स ये निशान ब्रदर इन लॉ का है और उन्होंने ये निशान दिया होगा, है ना, मैं झूठ बोल रहा हूँ क्या। तभी Zhou zishu कहता है ऐसा कुछ नहीं है, मेरे और वन kexing के बीच में ऐसा कुछ नहीं है जैसा आप लोग सोच रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं, क्योंकि मैं एक स्ट्रेट हूँ और वो उसने खुद से कबूल किया है कि वो एक गे है, बट मैं स्ट्रेट हूँ। तभी खाओ वेनिंग कहता है तो क्या हो गया, स्ट्रेट एलजीबीटी कुछ नहीं होता, फीलिंग्स फीलिंग्स होती हैं हर इंसान की, आपको जिसके लिए फीलिंग्स फील हो आप उसे हाँ कर दें। जेंडर बायस्ड कभी लव हुआ है जो आगे चल के होगा, कभी भी ऐसा नहीं होता। तो उसकी बातों को कहीं ना कहीं Zhou zishu भी हाँ भरता है और तभी हान जो है देखता है कि वहाँ पर ना चलते हुए जो इनका भाई होता है यानी कि वेन यांग होता है वो आ रहा होता है। तभी हान उसे देख के बहुत ही ज़्यादा ब्लश फील करता है और उन्हें अपने पास बैठाता है, मतलब आने के लिए बोलता है और वो उसके पास बैठते हैं। ये सारे के सारे मिलके फिर ताश खेलने लगते हैं, ब्लफ खेलते हैं, जिसमें से हर बार ब्लफ करते हुए गोशियांग जीत जाया करती थी और गोशियांग जब जैसे ही जीतती थी वो चरब के लिए खड़ी हो जाया करती थी। और ये लोग काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं, फिर साथ में खाना खाते हैं और लंच करने के बाद जैसे ही लोग लंच करने के बाद उठते हैं तभी ये देखते हैं कि सोना गली ये भाई LiuQianQiao जो है वन kexing के साथ घर वापस आ जाते हैं। और तभी वन kexing इन लोगों को साथ में चेयरफुल देखता है तो कहता है ओह तो तुम गाइस ने खाना खा लिया। तो गोशियांग कहती है ऑफ कोर्स हम ब्रदर आपका बहुत देर से वेट कर रहे थे, लेकिन आप लोगों ने काफ़ी देर लगा दिया, आप कहाँ गए थे। तभी जो वन kexing होता है ना उसकी नज़र झान चंगलिंग पे जाती है और वो कहता है किसी काम से गए थे, बहुत अर्जेंट काम है, सो वो इम्पोर्टेंट था, मैं सोच रहा हूँ मैं अब इतना इम्पोर्टेंट काम करके आया हूँ तो कुछ पेट पूजा हो जाए, कुछ खा लिया जाए। और वो सारे के सारे जो बाकी के रिमेनिंग लोग बच गए थे वो डिनर मतलब उनकी लंच टेबल पर बैठ जाते हैं और खाना खाने लगते हैं। वो सारे के सारे आपस में बात कर रहे थे और आगे प्लान बना रहे थे, लेकिन वन kexing की नज़र बार बार झांग चंगलिंग की तरफ जा रही थी जो आज थोड़ा सा उदास फील कर रहा था।
क्योंकि कहीं ना कहीं जान चंगलिंग जानता था कि वन कशिंग जो है वो दूसरे ऑपोजिट पार्टी वालों से मिलके आया है और वो जानता था इन लोगों का आगे चल के क्या प्लान होगा। तो जान चंगलिंग थोड़ा सा चीज़ों को अवॉइड कर रहा था क्योंकि उसे बहुत बुरा लगता था अपने पेरेंट्स की डेथ के बारे में सुनना और ऐसे लोग जो उसके पापा को धोखा देने में माहिर हैं उन लोगों के साथ जब वन कशिंग हाथ मिलाता है तो उसे अच्छा नहीं लगता, लेकिन वो जानते हैं कि ये सारी चीज़ें उनके प्लान का हिस्सा है ताकि वो झांग चंगलिंग के पापा को किसने मारा ये सब पता कर सकें। और वो वन कशिंग कहीं ना कहीं जानता था इसमें जो ये स्कॉर्पियन गैंग वाला है इसका कहीं ना कहीं हाथ है और अगर इसका कहीं ना कहीं हाथ है तो उसमें ये जाओ जिंग का भी हाथ है और बिना सबूत के कोई भी फैसला करना बेवकूफ़ी होती है, बेबुनियाद होता है। इसलिए वन कशिंग कोई भी जल्दबाजी में फैसला नहीं करना चाहता था और वो हर चीज़ को पहले जांच परख कर डिटेल निकाल कर तब कोई फैसला लेना चाहता था, क्योंकि उसने एक चीज़ सीखी थी, हज़ार कसूरवार छूट जाए कोई बात नहीं, लेकिन एक बेकसूर को बेफजूल की सज़ा कभी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो काम जो गुनाह उसने नहीं किया, जो पाप उसने नहीं किया, उसकी सज़ा का हकदार वो नहीं है। और हज़ार बे हज़ार कसूरवार छूट जाए कोई बात नहीं, लेकिन एक बेगुनाह को मारना पूरी इंसानियत को ख़त्म करने के बराबर होता है। और ये बात कहीं ना कहीं वन कशिंग जानता था। वन कशिंग जो है वो तभी Zhou zishu को देखता है जो उसके पास ही बैठा हुआ था और वन कशिंग को फिर से शरारत सूझती है और वो Zhou zishu के थाइस पे अपना हाथ रब करने लगता है, जिसकी वजह से Zhou zishu की पूरी बॉडी के अंदर स्टिमुलेशन फील होता है, थोड़ी सी अट्रैक्शन होती है और Zhou zishu बहुत अनकंफर्टेबल हो जाता है बिकॉज उसकी वैसे भी जीन्स वगैरह काफ़ी टाइट थी और उसकी वजह से जो उसकी मेन बॉडी में हलचल हो रही थी। वो वन कशिंग को घूर के देखता है और कहता है अपना हाथ हटाओ। वन कशिंग कहता है थाइस पे तो रखा है, कुछ गलत थोड़ी किया है, तुम ऐसे क्यों कर रहे हो? तो वो कहता है तुम बहुत ही ज़्यादा शेमलेस हो, मुझे तुमसे कोई बात ही नहीं करनी। तभी वो कहता है वैसे मैंने तुम्हें एक चीज़ बताना भूल गया, अब तुम पे कोई हमला नहीं होगा और अगर तुम पे कोई हमला होता है तो मैं आगे आने वाले लोगों को नहीं छोड़ूंगा जो भी तुम्हें या असिस्टेंट हान को हार्म करना चाहते हो, क्योंकि तुम मेरी वाइफ ही हो और असिस्टेंट हान मेरी होने वाले ब्रदर इन लॉ। वो कहते हैं आंखें घुमाते हुए Zhou zishu क्या बकवास कर रहे हो तुम, मैं कोई तुम्हारा वाइफ ही नहीं हूँ और ब्रदर इन लॉ। तो वो कहता है हम्म मेरे छोटे ब्रदर को तुम्हारा असिस्टेंट काफ़ी पसंद है और मुझे ऐसा लगता है तुम्हारे असिस्टेंट को भी मेरा ब्रदर कितना पसंद आ गया है। देखो वो दोनों तब से एक दूसरे की आंखों में देख रहे हैं, एक दूसरे को स्माइल कर रहे हैं और एक दूसरे को ही देखे जा रहे हैं। तो आई गेस तुम्हारे असिस्टेंट ने अपना पार्टनर चूज़ कर लिया है और मैं तुम्हें कहूँगा तुम भी मेरे जैसे हैंडसम को अपना पार्टनर बना लो।
वरना क्या पता कौन चुड़ैल तुम्हारी किस्मत में लिखी जाए। तो Zhou zishu कहता है तुम्हें पार्टनर बनाने से अच्छा मैं एक चुड़ैल को झेल लूँगा, लेकिन तुम जैसा बंदा मुझे बर्दाश्त नहीं होगा, because तुम बहुत ही ज़्यादा फ्लर्टी हो और बहुत ही ज़्यादा शेमलेस हो, और तुम जैसे इंसान के साथ मेरे जैसा इंसान तो बिल्कुल नहीं रह सकता। बिल्कुल मैं तो तुम्हें दो मिनट भी झेल नहीं सकता और तुम चाहते हो मैं तुमसे शादी करूं। Wen kexing कहता है तुम मुझे झेल लोगे, एक बार मुझे आजमाओ तो सही, वैसे भी शायद तुम तुम बीती रात भूल गए। Zhou zishu कहता है बकवास मत करो, हम फैमिली के बीच में बैठे हैं, तो तुम तुम ये टॉपिक हर बार क्यों उठा लाते हो? जो चीज़ मुझे याद ही नहीं तुम उसे क्यों जान जान के उठा के लेके आते हो? जो मुझे याद है तुम उस चीज़ पे बात करो। तो Wen kexing कहता है ओके ओके, वैसे हम और भी एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं अगर तुम चाहोगे तो। Zhou zishu कहता है शेमलेस, तुम जैसा बेशरम इंसान मैंने बिल्कुल नहीं देखा जो फैमिली के बीच बैठ के फ्लर्ट कर रहा है दूसरे लड़के से। तुम्हें बिल्कुल शर्म नहीं आती ना? तुम्हारी फैमिली क्या सोचेगी, मम्मी या फिर तुम्हारी बहन क्या सोचेगी? तो Zhou zishu Wen kexing कहता है मेरी मॉम को ऑलरेडी पता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुम पर लाइन मारता हूँ, तुम्हें हिट करता हूँ, ठीक है, और मेरी सिस्टर को भी कहीं ना कहीं पसंद है, और आज तुम्हारी ये लव बाइट देख के मुझे लगता है इस रूम के हर एक बंदे को पता चल गया होगा कि मेरी निगाह तुम पर है और सबको पता है कि कल रात हम साथ सोए थे। तो यहाँ पर बैठे हर रूम में, मतलब यहाँ पर बैठे हर आदमी को ये पता है कि कल रात हमारे बीच कुछ ना कुछ तो हुआ है और तुम्हारे ये लव हिकीज जो हैं वो इस बात का सबूत है। तो तुम कैसे डिनाई कर सकते हो कि हमारे बीच कुछ नहीं है? ये खुद को बेवकूफ़ बनाने वाली बात हुई। Zhou zishu कहता है तुमसे बहस करना बहुत ही ज़्यादा बेकार है, और वो गुस्से में वहाँ से उठकर चला जाता है। तभी उसके पीछे पीछे असिस्टेंट हान भी जाता है और असिस्टेंट हान के पीछे जैसे ही वेन यंग जाने वाला होता है तभी Wen kexing कहता है तुम कहाँ जा रहे हो, वो दोनों बॉटम है, उन्हें जाने दो, तुम बैठो यहाँ, हमारी मर्दों वाली बात होएगी। और वो कहते हैं क्या हुआ भाई, आपने इस ऑफिसर को भगा क्यों दिया? तो वो कहता है ये ऑफिसर काफ़ी अनोइंग है, तुम्हें पता है कि मेरी कोई बात नहीं सुनता, मैंने इसे कितनी बार अप्रोच किया लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, बहुत ज़्यादा ढीठ है। तभी उसका ब्रदर कहता है ब्रदर मैंने आप जितना ढीठ नहीं देखा, आपके आगे तो ये कुछ भी नहीं है, बहुत सीधे लगते हैं मुझे। तभी Wen kexing कहता है Zhou zishu सीधा, क्या हो गया तुम्हें, दिन में क्यों तुमने नशे कर रखे हैं, होश में आ जाओ। तभी वो हंसता है और कहता है वैसे Zhou zishu से ज़्यादा मुझे हान ठीक लगता है, वो काफ़ी सीधा है और सीधी बातें करता है। आपका जो पार्टनर है वो थोड़ा सा टेढ़ा है लेकिन मेरे वाला तो गाय की तरह सीधा है। Wen kexing कहता है ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम्हें मेरी तरह पापड़ नहीं बेलने पड़ेंगे Zhou zishu को पटाने के लिए। और दोनों भाई जो है हंसते हैं और हाई फाई देते हैं। और खाना ख़त्म करने के बाद Wen kexing भी जाकर सोने की कोशिश करता है क्योंकि पिछली रात उसने जो भी पंक्तियाँ की थी वो ढंग से नहीं सो पाया था, तो अभी भी थकान थी। यहाँ Zhou zishu रूम में आकर सिर्फ सीलिंग वॉल ही देखता रहता है और सोचता है ये Wen kexing कितना बेशरम है, उसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है। और तभी उसे समझ नहीं आ रहा होता वो एंटरटेनमेंट के लिए क्या करे, टीवी चलाए, फ़ोन चलाए, और वो सोचता है नहीं मुझे थोड़ी देर रेस्ट करना चाहिए, और वो रेस्ट कर रहा होता है और वो अपने केस के बारे में ही स्टडी करना शुरू कर देता है लेटे लेटे, और अपनी ईमेल्स वगैरह को चेक करता है जो भी उसे फर्दर आई होती हैं। और मैं अपने चैप्टर को यहीं ख़त्म करती हूँ। आई होप आपको आज का चैप्टर अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो मेरे चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक कर दें, comment सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको WenZhou पसंद है या नहीं पसंद और आपको स्टोरी कैसी लग रही है। Thank you very much, bye bye.